अलो एविवन और वेलकम टू फ्रेश फूट फरवर आज मैं आपके लिए बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी लेकर आई हूँ यह मैंने बनाया है मग केक पारलेजी मग केक यह मैंने पारलेजी बिस्किट्स लिया है यह जो 10 रुपे का पैकेट आता है वह वाला पैकेट इसमें कुछ भी नहीं करना होता जादा बहुत इजी भी बन जाता है केक अब इसका अंदर दूट डालों ही मैं एक कब दूट दिया मैंने थोड़धवा नी बैटर तयार करना है इसमें अद पैटर मलाई भी थी छोड़ी मैंने तली साती है अब इसको बदब टे नहीं है इसमें इतना जादा मिक्स करना है कि इसमें लंग्स नहीं रहे हैं बिल्कुल भी दूर थोड़ा करके डाल गयों है यह देखे मिक्स करती चारिए अब यह काफी ठीक है तो दूर में और डाल दिया और इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार करना है हमने बहुत ही टेस्टी क्योंकि पारलेजी में वैसे बहुत ज़्यादा चीनी होती है मीठे होते है काफी इसलिए अब दूद थोड़ा और डाला मने पूरा एक कप दूद लगा इसमें इसको पैट रहे हो अच्छी तरह से जबी भी आपका मन करें मीठा खाने का तो आप ये केक बना के खा सकते ह दो तीन मिनट लगेंगे इसको बनाने में बहुत एजीली बन जाता है इसको अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हो अच्छी तरह से ताकि लांस ना रहा इसके अंबर अच्छी तरह फैट रहे हो अच्छी तरह से त्यार हो गया है मिने इसको मग में नाल दिया है इसमें मैंने थोड़ी से काजू भी डाले थे और उपर से गार्निशिंग के लिए भी काजू दालोंगी तरह के काजू डाल रहे हुँ मैं आप और कोई ड्राइफ्रूट्स तालना चाते हैं तो दाल सकते हैं बहुती ज्यादा टेस्टी लगते हैं काजू इसके इंदर अ और यह लेखिए रेडी हो चुका है अब इना लिखाती हूं आपको निकाल के स्पून से कितना बढ़िया बनाए केक है कितना अचसा देखिए प्लीज लाइक, शेयर और सब्स्राइब तो राचैनल और थैंक्यू सो मच पर वाचिए